नमस्ते दोस्तों, आज फिर से स्वागत है आपके अपने किचन Mamta ki rasoi में। आज मैं बनाऊंगी paneer paratha, जिसके लिए यहाँ पे मैंने 250 ग्राम पनीर ले लिया है। अब इसे मैं कद्दूकस करूँगी। कद्दूकस करने के ये फ़ायदे हैं कि हमारे पराठे फटेंगे नहीं, अच्छी तरह से बनने के बाद फूलेंगे। देखिए कुछ इस तरह से मैं सब पनीर को कद्दूकस कर लूँगी। मैंने सभी पनीर को कद्दूकस कर लिया है और अच्छे से कद्दूकस करने के बाद मैं इसमें डालूँगी अपने हिसाब से सब्जियाँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा अदरक कस के ले ली हूँ और थोड़ा सा गाजर। गाजर को मैंने कसने के बाद अच्छे से निचोड़ के उसका पानी निकाल दिया है। और ये मैंने प्याज बहुत बारीक काटा हुआ है, आप इससे भी बारीक काट सको तो काट लेना, क्योंकि प्याज से पराठे थोड़ा फटने का डर होता है, बड़े होते हैं तो। और इस तरह से मैंने डाल दिया सभी चीज़ों को। पहले मैं मसाले डालूँगी, बाद में धनिया पत्ती डाल दूँगी। मैंने काट के रखा हुआ है उसे भी। तो इस तरह से सभी मसाले डाल दो आप, और जो फ्लेवर आपको पसंद हो। बाकी मसाले भी तो आजकल बहुत हैं, तो मैं यहाँ पे सिर्फ जो घर पे मसाले यूज़ करती हूँ वही डाल रही हूँ। अभी मैंने धनिया पत्ती डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी सबको, और नमक डाल दूँगी। नमक बाद में भी हम डाल सकते हैं, जब हम आटा वाटा बना लें और पराठा बनाना शुरू करें तब भी डाल सकते हैं, नहीं तो प्याज में पानी निकलने लगेगा। तो यहाँ पे मैं बनाने वाली हूँ, इसलिए डाल के रख देती हूँ। अब मैं बताऊँगी आटा कैसे बनाते हैं। उसके लिए मैंने आटा चाल लिया है। अब थोड़ा सा डालूँगी नमक और दो चम्मच रिफाइंड तेल। रिफाइंड तेल डालने के बाद अच्छे से जैसे मोयन देते हैं किसी चीज़ में, तो हाथों से हम रगड़ रगड़ के आटे को रखते हैं गूँथ के। इस तरह से हम हाथों से रगड़ते हुए सबको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तेल, नमक, आटा सब अच्छे से मिक्स हो जाए। जैसे मैं मिक्स कर रही हूँ इस तरह से मिक्स कर लेंगे तो सभी जगह पे अच्छे से मिक्स हो जाएगा और गूँथने में आसानी होगी। अब मैं थोड़ी थोड़ी पानी डालते हुए आटे को गूँथ लूँगी। पहले मैं सख्त गूँथूँगी, आपको भी इसी तरह गूँथना है। पहले आटे को सख्त गूँथना है, पहले से ही सॉफ्ट नहीं करने हैं। ये चीज़ का यदि आप ध्यान दोगे तो आपका पराठा कभी फटेगा नहीं। पराठा चाहे आलू का हो और चाहे दाल वाला हो, चाहे किसी चीज़ का हो, पनीर का हो। तो मैं देखिए इस तरह से पहले मैंने थोड़ा सख्त गूँथा, अब मैं इसको गूँथते थोड़ा थोड़ा पानी डाल के सॉफ्ट कर दूँगी।
देख लेती हूँ, अभी देखो थोड़ा सा और गूँथ लेती हूँ। इसी में मैं थोड़े थोड़े पानी डालते हुए बढ़िया से सॉफ्ट आटा लगा के तैयार कर लूँगी। अब हल्का सा तेल लगा के मैं इसे एक दो मिनट और गूँथूँगी। सबसे मेन पराठे का आटा ही होता है। तो आटा अच्छे से लगा हो तो पराठे कभी फटते नहीं हैं। देखिए इस तरह से आटा है, थोड़ा सा और गूँथ लेती हूँ। पाँच मिनट के लिए मैं रख दूँगी, उसके बाद बनाना शुरू करूँगी। यहाँ पे मैंने पाँच मिनट हो गया है, अब मैं आपको बना के दिखाती हूँ पराठा भर के। पनीर डाल के मैं बताऊँगी आपको कैसे भरते हैं। तो मैंने अपने हिसाब से लोई काट ली हैं, आप जैसे बड़ा छोटा खाएँ उस हिसाब से काट लें। पराठे की लोई थोड़ी बड़ी ही काटना होता है, उसमें भरने के बाद बेलते हैं तो फटता नहीं। मैं आपको एक पराठा बेल के बता देती हूँ। इस तरह से आप अपने हिसाब से पनीर डाल दीजिए इसी में और ऐसे हाथों से गोल गोल घुमाते हुए अंगूठे से दबाते हुए पनीर को अंदर की तरफ करना है और आटे को बाहर की तरफ। अब जो बचा हुआ आटा है उसे निकाल देना है, नहीं तो बीच में आटे वाला फ्लेवर आएगा। इस तरह से हाथों से चकई के जैसे बना लेना है, हाथों से दबा के तब बेलना है, नहीं तो उसमें हवा जैसा भर जाता है, बेलते वक्त फट जाता है। इसलिए पहले हाथ से धीरे धीरे चकई के जैसे बना लेना है, उसके बाद बेलना है। देखिए मैंने ये पतला वाला बेला है एक, आपको मैं पतला वाला दिखा रही हूँ। अब मैं एक मोटा वाला आपको बेल के दिखाऊंगी, उससे भी मोटा हम कैसे बनाएं, तो उससे भी बड़ी लोई हमें लेना होता है। तो हमने यहाँ पे बड़ी लोई लिया, उसे थोड़ा सा बेल लिया। अब उसमें मैंने ज़्यादा पनीर भरा और उसी तरह से मैंने पनीर को अंदर करते हुए आटे को बाहर खींच के बचे हुए आटे को मैं इस तरह से निकाल दूँगी और फिर उसी तरह इसे भी बेल लूँगी दबा के। देखिए इस तरह से पहले हाथ से दबा के थोड़ा सा बड़ा करना है, तुरंत बेलन से नहीं बेल लेना है, नहीं तो फट जाएगा। यहाँ पे देखो मैंने कितने अच्छे से बेल के तैयार कर लिया है पराठा। देखिए ये उससे थोड़ा मोटा है, तो मोटा वाला पराठा बेलने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है और सेकने में भी, और पतला वाला भी बनाएं तो थोड़ा सावधानी से बनाएं, उसे हल्के हाथों से बनाना है। अब मैं एक सेक के दिखा देती हूँ आपको।
बाकी पराठे जैसे सेकते हैं ये भी वैसे ही सिकेगा। तो आप चाहें तो घी लगा सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे मैं तो रिफाइंड तेल लगा रही हूँ। बाद में बटर लगा के गर्मा गर्म खाएंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें प्याज मैंने कच्चा डाला है, तो आप चाहे तो प्याज और थोड़ी सब्ज़ी डालें तो उसको हल्का सा फ्राई कर लें। फ्राई करने के बाद भी पनीर में मिला के बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे भी बहुत टेस्टी लगता है और प्याज पक जाता है सेकते वक्त। इसी तरह से मैं अपने सभी पराठे बेल लूँगी और सेक लूँगी। देखिए कितने बढ़िया से फूल के आया है। तो इसे सिर्फ आटा में ही सबसे ज़्यादा खासियत होता है। आटा अच्छे से बना हो तो पराठे भी अच्छे से आप बेल सकते हो, फटेगा नहीं। बढ़िया तरह से इसे दबा दबा के सेक लेते हैं, किनारी किनारी पे कच्चा न रह जाए। इस तरह से एकदम करारे मस्त पराठे बन के तैयार हैं। इस तरह से आप भी बनाइए, खाइए। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब का बटन दबा दो, बेल आइकन को क्लिक कर दो।